पीसीआर पुलिस कंट्रोल रूम में एक कॉल पहुंचता है। कॉल पर एक महिला होती है और बोलती है कि आप फ़ौरन मेरे घर आ जाइए, ये रहा मेरा एड्रेस, मैंने अपने बेटे का कत्ल कर दिया है और अब आप फटाफट यहाँ पर आ जाइए। पुलिस जैसे ये सारी बातें सुनती है वो हक्का बक्का रह जाती है कि किसी महिला ने फ़ोन किया और सीधे फ़ोन उठाते ही उसने ये बातें बोली कि उसने अपने बेटे का कत्ल कर दिया है। लेकिन कॉल को जो पुलिस है वो नज़रअंदाज नहीं करती, फ़ौरन बताए गए एड्रेस पर पहुंचती है और दरवाज़ा पीटना शुरू कर देती है। दरवाज़ा जैसे ही नॉक किया जाता है, बाहर कुछ लोग निकल कर आते हैं जिनसे पुलिस कहती है कि इस घर से एक कॉल आया था, एक महिला ने ऐसी ऐसी बातें कही हैं, उसने कहा है कि उसने एक बच्चे को मार दिया है, इसलिए हम यहाँ पर आए हैं। अब जो लोग मौजूद थे नीचे, जो लोग दरवाज़ा खोलते हैं, वो भी ये सुनकर सन्न रह जाते हैं और फटाफट ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर की तरफ भागते हैं। जैसे ही सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, फिर फर्स्ट फ्लोर खोलने की कोशिश करते हैं, वहाँ का दरवाज़ा खटखटाते हैं, बार बार रिपीट करते हैं, नॉक करते हैं बार बार उस दरवाजे को, लेकिन कोई हलचल नहीं होती। अब इसके लिए पुलिस को शक हो जाता है कि जो कॉल आया था उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ तो ज़रूर थी। इसके लिए पुलिस सीढ़ी लगाती है और सीढ़ी के ज़रिए फर्स्ट फ्लोर पर जाती है। अब जैसे ही पुलिस फर्स्ट फ्लोर पर दाखिल होती है, वहाँ का मंजर देखकर पुलिस के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, पुलिस के भी होश उड़ जाते हैं। दरअसल ये रोंगटे खड़े कर देने वा, वाली वाली वारदात या फिर यूं कहें कि दिल दहलाने वाली वारदात उदयपुर की है। उदयपुर में एक बिजनेसमैन फैमिली रहती है जिसमें एक शख्स हैं दीपक पारिक, उनकी बीवी मनीषा पारिक, उनके बेटे, साथ ही साथ उनके जेठ और उनके सास ससुर रहते हैं। अच्छा खासा घर है, आप तस्वीरों में देख सकते हैं, बहुत खूबसूरत घर भी है। लेकिन रविवार को सुबह छः बजे एक महिला जो इस घर में रहती है, या यूं कहें जो बच्चे की माँ है, जिसका नाम मनीषा है, सैंतीस साल उसकी उम्र है, वो सुबह छः बजे अपनी छत पर आती है और कपड़े फैलाती है, फिर नीचे फर्स्ट फ्लोर पर जाती है और जो कपड़े सुखाने की जो रस्सी होती है वो अपने हाथ में ले, हाथ में लेके जाती है और सीधे अपने बेटे के कमरे में चली जाती है। बेटे का नाम है पुरंजय पारिक, उम्र है चौदह साल। वहां जाने के बाद वो उस रस्सी से अपने बेटे को मौत के घाट उतार देती है। बच्चा तड़पता भी रहता है लेकिन माँ नहीं रुकती और बच्चे की हत्या कर देती है। इसके कुछ देर बाद वो आराम से बैठी रहती है बहुत देर तक, उसके बाद वो उठती है, फिर सात बजे वो पुलिस कंट्रोल रूम में फ़ोन करती है और फ़ोन करके ये सारी बातें बताती हैं कि आप मेरे घर आइए, ये रहा मेरा एड्रेस, मैंने अपने बच्चे को मार दिया है। अब सारी चीज़ें पुलिस सुनती है, पुलिस घर आती है, फिर सीढ़ी लगाकर ऊपर जाती है तो वहाँ पर वो देखती है कि एक जो बच्चा है उसकी लाश पड़ी है, साथ ही माँ उसके पास बैठी हुई है और तो और बेड के पास जो रस्सी थी जिससे कप, जो कपड़े सुखाने के लिए यूज़ होती है उसके दो टुकड़े भी पड़े हुए हैं।
अब पुलिस ये देखकर समझ जाती है कि जो महिला ने फ़ोन किया था वो यही महिला थी और ये सच कह रही थी कि इसने अपने बेटे का कत्ल कर दिया है। लेकिन अब इन सब पूरी चीज़ में पुलिस ये समझना चाहती थी कि आखिर महिला ने अपने बेटे को क्यों मारा और अगर उसने इस तरीके से कत्ल को अंजाम दिया तो क्या ये कोई पहले से प्लानिंग चल रही थी, अचानक ऐसा क्या हुआ, दोनों के बीच लड़ाई हुई, लेकिन जब ये भी देखा गया तो पता लगा बच्चा तो सो रहा था। इसके बाद जो महिला है उसके पति को भी बुलाया जाता है, बातचीत की जाती है, तो पति पूरी कहानी बताता है। वो बोलता है कि दरअसल जो मेरी बीवी है उसका साल 2018 से इलाज चल रहा है, वो मानसिक तौर पर बीमार है और सुबह के वक्त मैं मॉर्निंग वॉक पर गया था, जिसके लिए मेरी बीवी ने मुझे फ़ोन भी किया था और कहा था आते वक्त सब्जियां ले आइए। साथ ही साथ जो मेरे माता-पिता हैं वो नीचे के फ्लोर पर थे और जो बच्चे का ताऊ है वो भी नीचे वाले ग्राउंड फ्लोर पर थे और वो लोग आपस में जो नाश्ता वगैरह कर रहे थे और मैं वॉक के लिए गया था। लेकिन इस हमें इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि मेरी बीवी ऐसा कोई कदम उठा लेगी, वो मानसिक तौर पर बीमार है, लेकिन हमने कभी नहीं सोचा था कि वो अपने ही बच्चे के साथ इस तरीके की एक हरकत कर देगी, इस तरीके की वारदात को अंजाम दे देगी। तो इसके बाद जब पुलिस ये सारी चीज़ें सुनती है, समझती है, तो पुलिस महिला को हिरासत में ले लेती है और उससे पूछताछ भी करती है। तस्वीरें आप देख रहे हैं इस वक्त वो महिला तड़प भी रही है, बहुत चीख रही है, चिल्ला रही है, रो रही है। उसे समझ में आ रहा है कि उसने कितना बड़ा अपराध किया है, उसने अपने ही बच्चे की जान ले ली है। और ये सब देख के हर किसी का जो दिल है, वो जो कलेजा है, वो कांप गया कि एक माँ ने इस तरीके की एक वारदात को अंजाम दे दिया, उसके हाथ तक नहीं कांपे अपने बच्चे को मारते वक्त। लेकिन जब इस पूरे केस को पुलिस ने समझना चाहा, इसके पीछे की वजह जाननी चाहिए, तो जो पति हैं, जो दीपक हैं, जो मनीषा के हस्बैंड हैं, उन्होंने डॉक्यूमेंट्स दिखाए, मेडिकल के जितने भी उस, जो महिला उसका इलाज चल रहा था वो सारी रसीदें दिखाई, जो दवाइयाँ थी वो दिखाई कि साल 2018 से मेरी बीवी बहुत परेशान है, वो मानसिक तौर पर बहुत बीमार है, जिसके लिए हम उसका इलाज करवा रहे थे। और इलाज के दौरान ही, अभी महिला का इलाज चल ही रहा था, तभी उसने इस तरीके की घटना को, एक माफ़ करिएगा, इस तरीके की वारदात को अंजाम दे दिया। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले में अब जो महिला है उसको हिरासत में लेके और पूछताछ कर रही है, बाकी सारी चीज़ें जांच पड़ताल कर रही है, क्योंकि जब महिला के साथ मानसिक बीमारी का एक और एंगल जुड़ गया तो पुलिस भी इस मामले में उतनी सख्ती से पेश नहीं आ सकती। उन्हें समझ में आ रहा है कि एक महिला ने किस अवस्था में और इतनी बीमारी के चलते इस तरीके से एक मर्डर को अंजाम दे दिया है। लेकिन अभी जो मामला है वो आगे जाएगा, इस पर जैसी कार्रवाई होनी है वो भी होगी। फिलहाल पुलिस उस महिला से अभी तह तक जानकारी इकट्ठा कर रही है, आगे पीछे की चीज़ें पूछ रही हैं, इससे पहले कभी उसने ऐसी हरकत की है कि नहीं की है, ये सारी डिटेल जो है पुलिस अभी इस पूरे मामले में खंगाल रही है।